नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, भारत के इलामपार्थी जो है वो अंडर 14 विश्व चैंपियन बन गए हैं। साथ ही साथ भारत के प्रणव आनंद भारत के छिहत्तरवें grand master बने हैं और साथ ही साथ विश्व अंडर 16 का टाइटल जो है उन्होंने हासिल कर लिया। मतलब ये दो नए विश्व विजेता जो है बन करके सामने आए हैं। विश्व यूथ चैंपियनशिप जो कि खेली गई रोमानिया में, उससे ये परिणाम निकल करके आया। खैर, ये वीडियो मैं लेकर के आया हूँ खासतौर पे इलामपार्थी के लिए। सिर्फ तेरह साल के हैं, ये भी एक भारत का एक अलग टैलेंट है। बहुत ही मुश्किलों से ये बच्चा आगे बढ़ा है और आ, बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया है। लेकिन ChessBase India जो है वो हमेशा से इलामपार्थी को लेकर, खासतौर पे सागर भाई ने जो है बहुत काम किया इस बच्चे के साथ। और इनकी जो सफलता में इनके माता पिता, इनके कोच के साथ साथ मुझे लगता है सागर भाई और, और ChessBase India का भी योगदान जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इलामपार्थी जो है अब उनकी लाइव रेटिंग करीब करीब 2400 के आसपास पहुंच गई है। अंडर 14 का टाइटल जीता और वर्ल्ड चैंपियनशिप का टाइटल इन्होंने आखिरी राउंड जीत करके जो है जीता, जो कि अपने आप में खास मायने रखता है। तो हम सीधा वो गेम आपको दिखाने जा रहे हैं। और इससे पहले आपको ये भी बता दें कि इलामपार्थी को इस जीत के बाद ChessBase India अनिश गिरी की तरफ से जो है यहाँ पर दो लाख रुपए की एक अलग स्कॉलरशिप भी जो है वो दी गई है। और इसके बारे में डिटेल जो जानकारी इलामपार्थी के बारे में और अगर आप जाना चाहें तो सागर भाई का जो वीडियो है उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ नीचे, उस वीडियो को जा कर के भी जो है आप लोग ज़रूर देखें। तो चलिए बात करते हैं इलम के यहाँ पर मुकाबले इलामपार्थी की, क्या उन्होंने खेला। यहाँ पर अंतिम राउंड में इलामपार्थी खेल रहे थे, ब्लैक पीसेस से मुकाबला खेल रहे थे। E four C five Sicilian खेला उन्होंने, knight F three, E six, D four, C into D four, knight into D four, knight F six, यहाँ पर knight C three, knight C six, यहाँ पर फोर नाइट सिसिलियन ऑलरेडी जो है यहाँ पर हो चुका था। और अब यहाँ पर अपोनेंट ने जो वेरिएशन चुना, यहाँ पर मोस्टली जो प्रेफरेबल लाइन है वो है नाइट डी पी फाइव। तो यहाँ पर उनके अपोनेंट भी जीतने के लिए खेल रहे थे कि भाई जीतेंगे तो टाइटल जो है वो उनको मिलेगा। तो यहाँ पर उन्होंने नाइट इंटू सी सिक्स मारा, अग्रेसिव लाइन एक है, B into C six, now E five, इस घोड़े पर हमला और ये घोड़ा जो है अब डी फाइव पर जाएगा। ओके, नाइट डी फाइव, यहाँ पर अलग अलग लाइन है, नाइट इंटू डी फाइव भी एक लाइन है, बट जो सबसे मेन लाइन है वो है नाइट ई फोर। और अभी आप देखो तो एक प्रकार से वाइट बोल रहा है कि मैंने आपके यहाँ पर एक होल बना दिया, एक गड्ढा बना दिया और इस पर जो है मैं हमला करने जा रहा हूँ। और नेक्स्ट मूव में वैसे भी मेरा सी फोर आ रहा है तो आपको अपना नाइट यहाँ पर हटाना पड़ेगा। तो अब ब्लैक इसके रिस्पॉन्स में क्या करता है, ब्लैक खेलता है क्वीन सी सेवन। अभी क्या कर दिया आपने कि सी फोर आना रोक दिया क्योंकि क्वीन इंटू ई फाइव आ रहा है और आप मारोगे तो आपका नाइट भी जो है यहाँ पर जा रहा है। ओके, तो उन्होंने खेला पहले एफ फोर, इस ई फाइव के पॉन को स्ट्रेंथ किया। अब जैसे ही एफ फोर खेलते हैं तो ई थ्री का स्क्वायर जो है उसमें से सपोर्ट जो है वो चला गया। तो यहाँ पर ब्लैक खेलता है क्वीन बी सिक्स। अभी आइडिया ये है कि ज़रूरत पड़ने पर जो है नाइट जो है वो ई थ्री पर जा रहा है।
वाइट कंटिन्यू करता है सी फोर क्योंकि उसको डी सिक्स के स्क्वायर का फ़ायदा अगर लेना है या जो भी उसने वेरिएशन खेला है, इस नाइट को तो यहाँ से हटाना होगा। अच्छा, यहाँ पे डायरेक्ट नाइट ई थ्री भी लाइन है, कई मैच हुए हैं, अब्दुल सत्तारोव ने ब्लैक से खेला है यहाँ पर और उस मैच में queen B three, bishop B four, bishop D two, अभी 2021 में खेला है पिछले साल, और इस तरह से मैच उसमें हुआ है। Rook C one, knight into F one, rook into F one और रुक बी एट, और ब्लैक जो है फाइन है। ये मैच उनका जो मैच था आ, वो ड्रॉ रहा था यहाँ पर। सर अब्दुल सत्तारोव का पोजीशन शायद इसके बाद से चेंज हो गया था, यहाँ इस पोजीशन के बाद से उनके अपोनेंट ने यहाँ पे बी थ्री वगैरह खेल दिया था। खैर, तो जो आगे मैच हुए हैं तो उसमें मैक्सिमम ये लाइन तक खेला गया है, लेकिन यहाँ पर इलामपार्थी ने अपने पीस को निकाला ताकि कैसल जल्दी की जा सके, बिशप बी फोर चेक। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग फेस था यहाँ पर, अगर बिशप डी टू खेल दिया जाए तो क्वीन ई थ्री की एंट्री हो रही, यहाँ पे क्वीन आप ई टू नहीं रख सकते, बिशप डी टू आएगा, नाइट डी टू अगर आप मारेंगे queen E two, bishop E two और नाइट इंटू एफ फोर, जो पॉन जो है वो चला जाएगा, तो ब्लैक इसमें विनिंग पोजीशन पे आ जाएगा। तो बिशप बी फोर पे जो सही चाल है, ये ऐसा नहीं है कि खेला नहीं गया, ये काफ़ी खेला गया, जानते हैं मतलब वाइट ब्लैक दोनों जानते थे कि ये वेरिएशन है बराबर। सो यहाँ पर किंग ई टू। सो अभी ब्लैक क्या करता है कि अपना घोड़ा नहीं हटाता है, वो हमला करता है इनके घोड़े के ऊपर, ठीक है। एफ फाइव, तो यहाँ पर कुछ लाइंस हैं, अगर अगर आप यहाँ पर ये नाइट मारने जा रहे हैं तो हम ये नाइट मारेंगे, और ये राजा आपका थोड़ा सेंटर पर है तो ये परेशानी हो का कारण बन सकता है वाइट के लिए। तो वाइट जो है उसने पहले खेला E into F six, knight F six, now bishop E three, मोहरे निकालना बहुत ज़रूरी है। क्वीन डी एट, अब ये क्वीन डी एट जो लाइन है ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग लाइन है, क्योंकि यहाँ पर नाइट डी सिक्स चेक पे bishop D six, queen D six और बिशप यहाँ पर इन्होंने खेला बिशप बी सेवन, ठीक है। तो क्वीन जो है यहाँ से वैसे भी आपको हटना था, तो क्वीन के लिए जो ज़्यादा सही स्क्वायर अभी डी एट है, ताकि किंग की सुरक्षा भी जो है वो पहले सुनिश्चित की जाए। ओके, तो ये मैच में हुआ क्वीन डी सिक्स, ये मैच खेले भी गए हैं काफ़ी सारे। रुक डी वन करवाना का एक मैच है एवेंजी नाजिर के साथ जो कि ड्रॉ रहा है, 2021 नवंबर में खेला गया है वो match. Okay, rook C eight and now यहाँ पर करवाना के मैच में उनके अपोनेंट ने नाइजर ने खेला था जी फोर, करवाना ने मतलब ब्लैक पीसेस से गेम लाइन खेली है, और यहाँ पर इनके अपोनेंट ने यहाँ पे मूव खेला क्वीन सी फाइव, और ये थोड़ा सा प्रेशर रिलीज़ करते हुए यहाँ पर इलामपार्थी को उन्होंने एक मौका दिया क्वीन बी सिक्स एक्सचेंज करने का, जो कि मैच अलेक्जेंडर डोनचेंको का अगर आपने नाम सुना हो तो उन्होंने यहाँ पर एक मैच खेला है ब्लैक पीसेस से जो वो हार गए थे। ओके, बी फोर किया यहाँ पर, so now queen A six, और इसके बाद ये नॉवेल्टी है, मतलब इससे पहले ये लाइन खेली नहीं गई, इससे पहले किंग एफ सेवन और क्वीन सी सेवन ही खेला गया है। तो क्वीन ए सिक्स खेला उन्होंने इलामपार्थी ने और ए टू पर अटैक किया। अब यहाँ से ही आप प्लेयर की क्रिएटिविटी देख सकते हो। इलामपार्थी बहुत ही यंग प्लेयर है अभी और काफ़ी कुछ उनको सीखना बाकी है, काफ़ी काफ़ी कुछ डेवलप करना बाकी है, लेकिन जो इंटेंशन होता है, जो क्रिएटिविटी होती है, वो अभी से आपको अपोनेंट प्लेयर के खेल में दिखने लगती है और ओपनिंग यहाँ से समाप्त होती है, ठीक है।
अब उनका जो थ्रेट क्रिएट करने का जो मेथड है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अभी आप उन्होंने यहाँ पे खेला किंग एफ थ्री, उन्होंने किंग को वहाँ से ए टू वाली लाइन से हटाया। बट ये वो पोजीशन है जहाँ पर इलामपार्थी शायद रुक डी एट खेल सकते थे, बट उन्होंने एक पॉन सेक्रीफाइस दिया डी सिक्स। अब डी सिक्स का पंगा एक्चुअली क्या है, ये ये जो ये पॉन सेक्रीफाइस है बड़ा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग कैसे है यहाँ पर कि यहाँ पे डी फाइव भी खेला जा सकता था, लेकिन उन्होंने डी सिक्स क्यों किया यहाँ पर? डी सिक्स पे ये है कि अगर आप क्वीन से मारने आ रहे हैं तो आप देख रहे हो कि ये सी फाइव के साथ एक डिस्कवर्ड थ्रेड जो है वो क्रिएट हो रहा है बिशप से, जो कि काफ़ी डेंजरस हो सकता है। ठीक है, जैसे आप किंग यहाँ जाओ तो नाइट से चेक आके आपके क्वीन तक मर सकता है यहाँ पर, तो और नीचे जा रहे हैं तो क्वीन ए टू आ रहा है, तो इसीलिए रुक इंटू डी सिक्स यहाँ पर वाइट ने मारा और इससे मौका मिल गया ब्लैक को कासल करने का। वो जो डायगोनल जो क्वीन ने बंद करके रखा था, तो कैसल करने के लिए उन्होंने पहले ये पॉन सेक दिया। अब इसमें दिक्कत ये है वाइट के लिए कि वाइट का किंग बस सेंटर में, अगर वाइट के पीसेस बाहर आ जाए और ये किंग सेफ हो जाए तो वाइट बेटर हो जाएगा, क्योंकि उसके पीसेस ज़्यादा बेटर हैं। ब्लैक के पास फ़ायदा ये हो सकता है कि अब इस उसका किंग सेफ है और रुक जो है उसके एक्टिवेट हो गए हैं। उन्होंने खेला बिशप डी थ्री और अब इलामपार्थी जो है एक और पॉन सेक देने के लिए तैयार करते हैं ई फाइव। यहाँ पे मारेंगे तो आप देख सकते हो कि क्वीन ही मर जाएगा क्योंकि डिस्कवर अटैक आ जाएगा। तो उन्होंने खेला यहाँ पर rook D one, now rook A E eight खेला। यहाँ पे क्वीन ए टू शायद ज़्यादा बेटर था, एनालिसिस में समझ में आता है, लेकिन मैच में सब कुछ इतना समझ नहीं आता सबको। लाइव मैच में इतना देखना जो है बिल्कुल आसान नहीं होता है। ओके, किंग एफ टू खेला यहाँ पर, उनके अपोनेंट ने किंग को सेव करना चाहते तो यहाँ पर इलामपार्थी ने खेला E into F four, bishop D four यहाँ पर खेला, now queen A two, king G one, queen B three और रुक डी टू यहाँ पर खेला उनके अपोनेंट ने। और अब यहाँ पे इलामपार्थी खेलते हैं नाइट जी फोर। ओके, अब आइडिया क्या है उनका कि राजा के ऊपर जो है देखिए जो एफ टू का स्क्वायर उसको बंद किया है, बैक रैंक के थोड़े से थ्रेट क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, ज़रूरत पड़ने पर ये क्वीन भी इस्तेमाल हो सकता है। अब ये वो मोमेंट था जहाँ पर उनके अपोनेंट को एक बोल्ड स्टेप लेना था। एक्चुअली में वाइट यहाँ पर जीत रहा। आप पॉज करके सोचो कि क्या हो सकता है। यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन मूव आ रहा था वाइट की तरफ से, bishop into H seven check. अगर यहाँ पर किंग एच सेवन मार दिया जाए तो आप देख सकते हो क्वीन से चेक आएगा, किंग अगर यहाँ पर पीछे आता है तो ये चेक और इसके बाद तो चेकमेट ही हो गई है, और नहीं आएगा तो कम से कम जो है यहाँ पर आप देख सकते हो किंग जी एट अगर जाते हैं तो भी क्वीन जी सिक्स और sorry queen into G four के बाद चेकमेट का थ्रेट जो है वो लगा हुआ है। तो ये इंटरेस्टिंग हो सकता था। अगर हाँ बिशप एच सेवन पर ना मार के किंग एच एट खेलें तो भी एक ब्रिलियंट मूव था रुक ई सिक्स। रुक ई सिक्स में अगर आप देखिए रुक ई सिक्स मारते हैं तो क्वीन एफ एट और इसके बाद भी मेट हो जाएगी। तो एक्चुअली में काफ़ी इंटरेस्टिंग था, लेकिन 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 वही बात कि जब आप बोर्ड पर मैच खेल रहे हो तो सब कुछ इतना आसानी से नहीं दिखता है आपको, और आपको रिस्क लेने से भी डर लगता है जब तक आपको साफ ना दिख जाए। ये तो हम एनालिसिस के बाद बता रहे हैं।
तो उन्होंने क्या किया, यहाँ पर जो ह्यूमन करता है, जो इंसान करता है, उन्होंने डिफेंस करने के लिए पीछे चले गए और यहीं से जो है इलामपार्थी को मौका मिल गया। उन्होंने खेला यहाँ पर रुक ई वन, उन्होंने खेला बिशप एफ टू, एक और पेसिव मूव, और इस पेसिव मूव का खामियाजा ये मिला कि queen in knight into F two, rook into F two और now queen E three. और सडनली जो प्रेशर ब्लैक के ऊपर था वो वाइट के ऊपर प्रेशर चला गया। ठीक है, अभी ये बिशप एक्टिवेट नहीं है, अगर ये बिशप एक्टिवेट हो जाए तो कमाल ही हो जाए। अब ये वो पोजीशन थी जहाँ पर वाइट को रियलाइजेशन हो जाना चाहिए था कि भाई ये स्थिति ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पे जो सबसे सही चाल थी वो थी क्वीन डी फोर। अच्छा, क्वीन ई थ्री नहीं मार सकते थे क्योंकि पॉन इंटू ई थ्री और ये एक्सचेंज के बाद आप देखोगे कि वो अभी ई थ्री का जो है, ई टू का जो थ्रेट है उसको रोकने के लिए अगर रुक ई सिक्स आते हैं तो बिशप सी एट और फिर ये बिशप घूम के जो है बिशप को मारने में मदद कर देगा, तो ये लॉस हो सकता था। तो इसीलिए उनको क्वीन डी फोर सबसे सही चाल थी। उन्होंने खेला रुक डी सेवन यहाँ पर। अब मैं बार बार क्या बोल रहा हूँ कि ये एक तो यहाँ पर ना ये क्वीन, ये डी वन का स्क्वायर पकड़ना बहुत ज़रूरी है, क्यों वो आपको अभी आगे समझ में आ जाएगा। और दूसरा कि एक थ्रेड तैयार रखना है, मेट मेटिंग थ्रेड भी जो है यहाँ पर आपको तैयार रखनी है। तो क्वीन डी फोर जो था वो एक अच्छा मूव है, आगे के लिए मेटिंग थ्रेड्स भी तैयार हो सकते हैं, आप फोर्स करते हो अपोनेंट को एक्सचेंज करने के लिए। तो रुक डी सेवन खेला उन्होंने यहाँ पर नंबर वन। ओके, जैसे ही रुक डी सेवन खेला तो नाउ खेला बिशप ए सिक्स और अभी बिशप इंटू सी फोर का भी थ्रेड जो है वो फ्यूचर में जिंदा हो रहा है। ये वो पोजीशन था जहाँ पर एक बार फिर से शायद क्वीन डी फोर जो है वो काम कर जाता, लेकिन यहाँ पर भी उनके अपोनेंट ने ब्लंडर किया, रुक इंटू ए सेवन मारा और एक्चुअली में वो बिल्कुल एक सिंपल टैक्टिक्स मिस कर रहे थे जो कि ऑलरेडी जो है देख चुके थे यहाँ पर ब्लैक से इलामपार्थी, और वो टैक्टिक्स थी यहाँ पर rook into F one, king into F one, queen C one check, king बाहर आया तो bishop C four check, king F three, queen D one के बाद रिजाइन कर दिया क्योंकि किंग ई फोर जाते तो ये चेक था, queen D three, king E five से रुक एफ फाइव से चेकमेट था। तो एक्चुअली में अगर वो डी फोर पर रह जाते तो क्या कुछ हो सकता था वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मान लीजिए कि ये पोजीशन पे भी अगर वो क्वीन डी फोर खेल दें तो यहाँ पर देखिए ये थ्रेट काम नहीं कर रहा है क्योंकि ये चेक के बाद ये क्वीन जो है वो वापस आ जाएगा। तो वो क्वीन का जो है गलत स्क्वायर पर रह जाने की वजह से, सी फाइव पर रह जाने की वजह से रुक जो उन्होंने दो बार खेला और उनको मौका ही नहीं मिला अपने राजा को बचाने का। तो ये पूरा जो गेम है आप देखिए कि जहाँ तक ओपनिंग का फेस चल रहा है अपोनेंट अच्छा खेल रहा है, लेकिन जैसे ही ओपनिंग से बाहर जाते हैं इलामपार्थी, खासतौर पे क्वीन ए सिक्स के बाद से, उसके बाद से देखिए जो मूव का स्टैंडर्ड है, जैसे डी सिक्स सेक्रीफाइस देना, फिर ई फाइव चलना, फिर रुक डी एट तो हो गया, चलिए ठीक है, और उसके बाद ये मूव चलना यहाँ पर नाइट जी फोर, फिर ये रिस्क लेना और यहाँ पर knight F two, queen E three, और फिर सही समय पे ये टैक्टिक्स देखना। यहाँ पे देखिए ये टैक्टिक्स देखना। तो मैं आपको जितने भी बच्चे यहाँ पे देख रहे हो, छोटे बच्चे देख रहे हैं, मैं बार बार आपको एक बात बोलूँगा कि ओपनिंग जो है, जब भी आप एज ग्रुप खेल रहे हैं, अंडर ट्वेल्व, अंडर टेन, अंडर फिफ्टीन तक भी खेल रहे हैं, ओपनिंग ठीक है अपनी जगह है, उसको डिसेंट तैयार करिए, लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिए अपने टैक्टिकल पावर पर और पॉन ब्रेक जो है, पॉन ब्रेक और टैक्टिकल ये जो एबिलिटी है, इसको अगर आपने इम्प्रूव कर लिया ना, तो वही असली में वही मैच को डिसाइड करेगा अंडर 14 अंडर 15 तक के लेवल पर। तो उम्मीद है कि ये वीडियो से आपको कुछ सीखने मिला होगा। इलामपार्थी को बहुत बहुत बधाई, हमारे दूसरे प्लेयर प्रणव आनंद को भी बहुत बधाई, जो कि जो वो भी वर्ल्ड चैंपियन बने अंडर 16 के और grand master बने सेवेंटी सिक्स इंडिया के। उनके ऊपर भी जो है हम वीडियो कभी ना कभी जो है लेकर के आएंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से आपको सीखने मिला होगा। सीखने मिला हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।